Hello everyone, welcome to success with Rai academy. 14 मई 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस को इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और इसमें उन्हीं क्वेश्चंस को लिया गया है जो हमारे लिए एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। इस वीडियो का PDF लिंक आपको हमारे Telegram channel success with Rai academy से मिल जाएगा, आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं वो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन है हमारा वो है, बीपीसीएल का अगला सीएमडी किसे नियुक्त किया गया है? इसका राइट आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन अरुण कुमार सिंह को। सार्वजनिक उपक्रम चयन बोर्ड यानी कि public enterprises selection board PESB ने सरकार के हेड हंटर ने अरुण कुमार सिंह को राज्य के स्वामित्व वाली रिफाइनरी और marketing firm Bharat petroleum corporation limited यानी बीपीसीएल के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। अरुण कुमार सिंह वर्तमान में बीपीसीएल में विपणन के निदेशक और और निदेशक रिफाइनरी का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे। उनके चयन को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा अनुमोदित किया जाना है। बीपीसीएल का जो मुख्यालय है वो मुंबई में है और इसकी जो स्थापना है वो हुई थी उन्नीस सौ बावन में, 1952 में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने वरिष्ठ नागरिकों के लिए वाहन हेल्पलाइन कोविन वैन शुरू की है? इसका राइट आंसर होगा fourth option Delhi. Delhi police ने कोविड 19 के बीच अपनी आवश्यक जरूरतों से जूझ रहे वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक हेल्पलाइन नंबर शुरू किया है। राष्ट्रीय राजधानी के दक्षिण जिले पुलिस ने कोरोना वायरस स्थिति के बीच पड़ोस में वरिष्ठ नागरिकों के लिए कोविन वैन हेल्पलाइन शुरू किया है। अब इसके बारे में, कोविन के बारे में जान लीजिए। कोविन वैन से शुरू होने की सूचना ग्रेटर कैलाश वन क्षेत्र में बिट अधिकारियों और रेजिडेंट्स वेलफेयर एसोसिएशन के माध्यम से प्रसारित की गई है। हर यात्रा के दौरान और बाद में सभी सावधानियां, सैनिटाइजेशन, ग्लव्स, मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जाएगा। कोविन वैन से किसी भी कॉल को प्राप्त करने के बाद एक बिट अधिकारी के साथ कोविन वैन पर तैनात पुलिस अधिकारी वरिष्ठ नागरिकों के घर जाएंगे और उन्हें किसी भी आवश्यक वस्तु, टीकाकरण और दवाओं सहित उनकी जरूरतों को पूरा करने में मदद करेंगे। नई दिल्ली के मुख्यमंत्री आप सभी को पता होगा अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचडीएफसी बैंक ने वित्त वर्ष 2021 और 22 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? इसका राइट आंसर होगा 10 प्रतिशत। एचडीएफसी बैंक ने दूसरी कोविड 19 लहर के प्रतिकूल प्रभाव का हवाला देते हुए चालू वित्त वर्ष के लिए भारत के विकास का अनुमान 11.5 प्रतिशत से घटाकर 10 प्रतिशत कर दिया है। कोविड 19 की सबसे खराब स्थिति में बैंक ने जीडीपी दर 8 प्रतिशत होने का अनुमान लगाया है। एचडीएफसी बैंक का जो मुख्यालय है वो मुंबई, महाराष्ट्र में है। इसके जो एमडी और सीईओ हैं वो शशिधर जगदीशन हैं और इसकी टैगलाइन है we understand your world. Next question है, केयर रेटिंग्स ने वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत की जीडीपी का कितना प्रतिशत अनुमान लगाया है वृद्धि का? देखिए, सभी अब वृद्धियाँ संशोधित हो रही हैं या आप जीडीपी के आंकड़े संशोधित इसलिए हो रहे हैं क्योंकि कई राज्यों में लॉकडाउन लगा हुआ है और इससे आयात और निर्यात दोनों प्रभावित हो रहा है। तो इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन नौ दशमलव दो प्रतिशत। घरेलू रेटिंग एजेंसी केयर रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष 2021-22 के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी विकास के अनुमान को संशोधित कर नौ दशमलव दो प्रतिशत कर दिया है। पहले यह दस दशमलव दो प्रतिशत बताया गया था। केयर रेटिंग्स की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई, महाराष्ट्र में है और इसके एमडी और सीईओ हैं अजय महाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश के बीच चौथी बार वर्चुअल तौर पर वित्तीय वार्ता का आयोजन किया गया है? इसका राइट आंसर होगा थर्ड ऑप्शन स्विट्जरलैंड। चौथी भारत स्विस वित्तीय वार्ता वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से वर्चुअल आयोजित की गई थी। आर्थिक मामलों के सचिव अजय सेठ ने भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किया है। स्विस पक्ष के प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व डेनियला स्टॉफेल, राज्य सचिव और अंतर्राष्ट्रीय वित्त के लिए राज्य सचिवालय स्विट्जरलैंड में किया गया है। वार्ता में जो मेन बातें हैं वो जान लीजिए कि संवाद अन्य विषयों में दोनों देशों द्वारा निवेश, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण, राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष, फिनटेक, सतत वित्त और क्रॉस बॉर्डर वित्तीय सेवाओं सहित विभिन्न पहलुओं पर सहयोग के लिए अनुभवों को साझा करना है। इसके अलावा जी ट्वेंटी से संबंधित मामले, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष और अर्थव्यवस्था के को डिजिटल करने से उत्पन्न कर चुनौतियों के साथ साथ बुनियादी ढांचे के वित्त पोषण पर चर्चा की गई है। अब ये वार्ता हुई है स्विट्जरलैंड के साथ, तो स्विट्जरलैंड के बारे में जान लीजिए जिसकी मुद्रा स्विस फ्रैंक है। स्विट्जरलैंड की राजधानी बर्न है और यहाँ के राष्ट्रपति हैं गाई परमेलिन। गाई परमेलिन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियोजीत ने थ्री इन वन खाते की पेशकश के लिए किस बैंक से संधि की है? इसका राइट आंसर होगा second option Punjab National Bank. Geojit financial services ने बाद के ग्राहकों को थ्री इन वन खाता प्रदान करने के लिए पंजाब नेशनल बैंक के साथ एक समझौता किया है। यह नई सेवा उन ग्राहकों को जिनके पास पीएनबी के साथ बचत खाता है, पीएनबी डीमैट खाता और जियोजित ट्रेडिंग खाता की सुविधा देता है। पीएनबी में बाधा मुक्त दृष्टिकोण के साथ बचत और डीमैट खाते ऑनलाइन खोले जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यूएस से भारत और किस देश में पैसे ट्रांसफर कर सकेंगे गूगल पे यूजर्स? यहाँ पर गूगल पे होगा। इसका राइट आंसर होगा second option Singapore. Alphabet Inc के गूगल ने अपने यूएस भुगतान ऐप के उपयोगकर्ताओं के लिए रेटिंग फर्म्स वाइज और वेस्टर्न यूनियन कंपनी के साथ अंतर्राष्ट्रीय मनी ट्रांसफर भागीदारी शुरू की है। संयुक्त राज्य में गूगल पे उपयोगकर्ता अब भारत और सिंगापुर में ऐप के जरिए ग्राहकों को पैसे हस्तांतरित कर सकते हैं, जिसमें वॉइस के माध्यम से उपलब्ध 80 देशों और वर्ष के अंत तक वेस्टर्न यूनियन के माध्यम से 200 तक विस्तार करने की योजना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जान लीजिए, अप्रैल में खुदरा महंगाई दर कितने प्रतिशत हो गई है? इसका राइट आंसर होगा चार दशमलव दो नौ प्रतिशत। उपभोक्ता मूल्य सूचकांक यानी सीपीआई द्वारा मापी गई देश की खुदरा मुद्रास्फीति अप्रैल के महीने में चार दशमलव दो नौ प्रतिशत हो गई है। इसके अलावा मार्च में औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी आईआईपी के संदर्भ में मापा जाने वाला भारत के कारखानों में उत्पादन में बाईस दशमलव चार प्रतिशत की वृद्धि देखी गई है। सांख्यिकी और कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय द्वारा दो अलग अलग आंकड़े जारी किए गए हैं। मार्च महीने में खुदरा महंगाई पाँच दशमलव पाँच दो प्रतिशत पर थी। यह लगातार पांचवां महीना है जब सीपीआई डेटा भारतीय रिजर्व बैंक के छह प्रतिशत के ऊपरी मार्जिन के भीतर आया है। सरकार ने केंद्रीय बैंक से मार्च 2026 को समाप्त करने वाली पांच साल की अवधि के लिए खुदरा मुद्रास्फीति को चार प्रतिशत पर दो प्रतिशत के मार्जिन के साथ बनाए रखने के लिए कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में कोविड 19 को लेकर एक कदम उठाते हुए 13 मई से भारत और अन्य दक्षिण एशियाई देशों के पर्यटकों का प्रवेश रोक दिया है? आपदा कदम होगा यहाँ पर। इसका राइट आंसर होगा मालदीव। मालदीव ने कोविड 19 को लेकर एहतियाती कदम उठाते हुए 13 मई से भारत और अन्य दक्षिण एशियाई देशों के पर्यटकों का प्रवेश रोक दिया है। मालदीव सरकार ने कहा है कि यह नियम पिछले 14 दिन में दक्षिण एशियाई देशों की यात्रा करने वालों वाले लोगों पर भी लागू होगा। हालांकि वैध वर्क वाले हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को छूट दी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा ऑक्सीजन आपूर्ति में सुधार लाने के लिए गठित राष्ट्रीय कार्य बल में कितने सदस्य शामिल किए गए हैं? इसका राइट आंसर होगा सेकंड ऑप्शन बारह। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में सभी राज्यों को वैज्ञानिक फार्मूले और जरूरत के आधार पर पर्याप्त ऑक्सीजन आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए शीर्ष मेडिकल विशेषज्ञों की बारह सदस्यीय नेशनल टास्क फोर्स का गठन किया है। यह टास्क फोर्स ऑक्सीजन सप्लाई के ऑडिट के लिए उपसमूह बनाएगी और केंद्र सरकार को अपने सुझाव देगी। नेशनल टास्क फोर्स में ऑक्सीजन की उपलब्धता और सप्लाई का आकलन और निगरानी का भी काम करेगी। नेक्स्ट है, कितने राज्यों ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत खाद्यान्न वितरण शुरू किया है? इसका राइट आंसर होगा फोर्थ ऑप्शन तेरह। हाल ही में तेरह राज्यों ने प्रधानमंत्री ग्रामीण गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत खाद्यान्न वितरण शुरू किया है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना कोविड 19 के विरुद्ध लड़ाई में गरीब और संवेदनशील वर्ग की सहायता करने के लिए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज के हिस्से के रूप में शुरू की गई थी। तो ये आज का 14 मई 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर क्वेश्चंस थे। इस वीडियो का PDF लिंक आपको हमारे telegram Channel से मिल जाएगा, आप उसे वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।